दोस्तों आज हम खर्बूजा शेक बनाने वाले हैं जो की बहुत ही असानी से बन कर त्यार हो जाता है और आप इसको वरत में पी सकते हैं तो चलिए इसमजिदा रेसीवी को बनाना सुरू करते हैं इसको बनाने के लिए हमने खर्बूजा ले लिया है तो खर्बुजे को हम cut कर लेते हैं और इसकी जो अंदर का बीज वाला portion है तो सारे बीज को हम को हटा देना है और ये जो बाहर का चिलका है चिलके को भी हम हटा देते हैं तो इस तरीके से हमने सारे बीज और चिलके हटा दिया हमने एक साइड अब इसको हम छोटी-छोटी slice में cut कर लेते हैं और इसको mixer jar में transfer करते हैं और साथ में ही इसमें हम स्वादर नुसार चीनी अड़ करेंगे चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम जादा कर सकते हैं और इसमें हमने एक गिलास ठंडा दूद मिला दिया है आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें इलाइची पाउडर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं मैंने यहां पर थोड़ा सा इलाइची पाउडर रट किया है और इसमें हमने थोड़े से बादाम को क्रेश करके अट कर दिया है और थोड़े से पिस्ता और इसमें हमने थोड़े से आइस क्यूब डाल दिया है तीन से चाथ क्योंकि शेक तो थोड़ा थंडा ही अच्छा लगता है इसको हम अच्छे से पीस लेते हैं और ये देखिए हमारा जटपट से शेक तयार हो गया है तो आप इसको ब्रत में इंज्वाइ कर सकते हैं आप इस गर्मी में इसको जरू ट्राय करें तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा येदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना न भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें ओके फ्रेंड्स टेक केर वैवाय जल्द ही हम मिलते हैं